तो कैसे हैं सिक्सर के चाहने वाले, विकेट के मत वाले, क्रिकेट के दीवाने? उम्मीद है कि ना आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज की इस वीडियो हम जानने वाले हैं SA20 2023 match number third. अगर हम इस मैच की बात करें, Sunrisers Eastern Cape versus Pretoria Capitals के बीच में खेला जाएगा। हम कह सकते हैं एसआरएच वर्सेस डीसी, मतलब सनराइजर्स हैदराबाद वर्सेस दिल्ली कैपिटल। लेकिन दोस्तों ये आईपीएल थोड़ी ना, ये तो है SA20। अगर हम यहाँ पे बात करें तो जहाँ यहाँ पे टीमें हैं वो थोड़ा सा ना डिफरेंट है। तो किसकी टीम में क्या प्लेइंग इलेवन होगी, कौन सी टीम मजबूत होगी, कौन सी टीम कमजोर होगी और कौन सी टीम जीतेगी। जो SA20 का तीसरा मैच खेला जाएगा ना, इसको कौन सी टीम अपने नाम पे करेगी, Sunrisers Eastern Cape या फिर Pretoria Capitals. अगर आप ये जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए, बस आपको करना क्या, पूरी वीडियो बिना स्किप करे हुए देखनी है। तो चलो फिर जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ऐसा करो आप बिना जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर डालो, क्योंकि मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी नहीं हूं, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूं। सोचो अगर आप सपोर्ट नहीं करेंगे तो कोई बाहर से थोड़ी ना आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए। सपोर्ट करने के लिए क्या करना है, कुछ भी नहीं करना भाई साहब, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर ही सकते हैं ना। और अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना तो मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने ज्वाइन किया वो बहुत ही फायदे में, तो आप पीछे क्यों हो? आपको अगर सभी मैचों में फायदे में रहना तो टेलीग्राम ज्वाइन कर डालें। बस एक चीज का ध्यान दें, फेक से बचें, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ज्यादा नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से टेलीग्राम ज्वाइन ही नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग ये जो मैच है ना, थर्सडे 12 जनवरी इंडिया टाइम अनुसार 9 PM यानी रात को 9 बजे से शुरू होगा। अगर टाइमिंग की बात करें तो काफी अच्छी टाइमिंग है, हम रजाई में बैठ के ऐसे घुरघुट्टी मार के मैच देख रहे होंगे। और दोस्तों यह मैच खेला जाएगा सेंट जॉर्ज पार्क जेबरा में। यहाँ के मैदान पे इससे पहले टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के थर्टी मैच खेले गए, जिसमें से सोलह मैच में क्या हुआ टारगेट डिफेंड, अट्ठारह मैच में क्या हुआ टारगेट चेज, और दोस्तों एक मैच में टारगेट टाई भी रहा। मतलब यहाँ पे जो चेज और डिफेंड की कहानी है ना वो बिल्कुल बराबरी की है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 153, एक सौ तिरपन रन। टारगेट चेज की बात करें तो एक सौ उनचास के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 165, एक सौ पैंसठ प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। एक सौ उनचास से एक सौ पैंसठ के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना जो मामला है ना वो बराबरी का है, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग यहाँ के मैदान पे जो मैच होते हैं ना, आपको ज्यादातर लो स्कोरिंग या फिर मीडियम स्कोरिंग देखने को मिलता है। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है ना वो ग्रीन ग्रोस है, यहाँ की जो कंडीशन है वो बाउंसी है। मतलब जो तेज गेंदबाज होते हैं ना भाई साहब, वो गेंदबाजी नहीं करते, ऐसा लगता है कि आग फेंक रहे हैं, उनको काफी ज्यादा हेल्प मिलती है यहाँ के पिच से। बल्लेबाजी करना काफी ज्यादा मुश्किल होता है। और यहाँ की जो बाउंड्री लेंथ है ना वो भी मीडियम है, बहुत छोटी नहीं है, मतलब चौके छक्के इतने आसानी से नहीं लगते। इसीलिए यहाँ पे जो मैच होते हैं ना आपको लो स्कोरिंग या फिर मीडियम स्कोरिंग देखने को मिलते हैं। अगर हम आज के मैच में पावर प्ले स्कोर की बात करें तो 40 से 45 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 145 से 160 के बीच में देखने को मिल सकता है। तो भाई लोग यहाँ के मैदान पे कौन सी टीम बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी और जीत का झंडा गाड़ेगी। चलो अब हम ना ये जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे Sunrisers Eastern Cape की। अगर हम इनकी ओपनिंग जोड़ी की बात करें तो Adam Rossington and Sarel Erwee open करते नजर आएंगे। अगर हम यहाँ पे एडम रोसिंगटन की बात करें तो भाई साहब क्या ताबड़तोड़ शुरुआत करता है। वहीं सर्व एवरी की बात करें तो ये भी बढ़िया बल्लेबाज है, लेकिन जैसी जरूरत होती है वैसी परफॉर्मेंस करते हैं। तीसरे नंबर की बात करें तो आपको यहाँ पे खेलते नजर आएंगे कप्तान एडम मार्करम। एडम मार्करम की बात करें तो भाई साहब टी ट्वेंटी का क्या जबरदस्त बल्लेबाज है, इनके बारे में मुझे ज्यादा बताने की जरूरत है नहीं। चौथे नंबर की बात करें त्रिस्तन स्तब। अगर हम यहाँ पे त्रिस्तन स्तब की बात करें तो ये भी काफी ज्यादा कमाल का टी ट्वेंटी बल्लेबाज है जो मुंबई इंडियंस के लिए खेलता है। पांचवें नंबर की बात करें जॉर्डन कॉक्स। जॉर्डन कॉक्स की बात करें तो यंग है लेकिन टैलेंटेड लड़का है, टी ट्वेंटी में बढ़िया परफॉर्मेंस करता है। छठवें नंबर की बात करें टॉम एबल। टॉम एबल की बात करें तो कमाल का ऑलराउंडर है जो जरूरत पड़ने पे बल्लेबाजी तो ठीक ठाक करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ ना गेंदबाजी भी काफी ज्यादा जबरदस्त करते हैं। सातवें नंबर की बात करें मार्को यानसन। मार्को यानसन की बात करें तो ये भी कमाल का ऑलराउंडर है जो गेंदबाजी तो काफी ज्यादा खतरनाक करता है, जरूरत पड़ने पे ना बल्लेबाजी भी जबरदस्त करता है। वहीं आठवें नंबर की बात करें आया बुलेला गेमने। आया बुलेला गेमने की बात करें तो काफी गजब का टी ट्वेंटी का ऑलराउंडर है, हालांकि थोड़ा सा एक्सपीरियंस की कमी है, लेकिन जो गेंदबाज है ना वो काफी ज्यादा बेहतर है। वहीं बात करें नौवें नंबर की तो मैसन क्रेन खेलते नजर आएंगे। अगर हम यहाँ पे मैसन क्रेन की बात करें तो इंग्लैंड का स्पिनर्स है जो कि हंड्रेड में बढ़िया गेंदबाजी की थी। अब देखते हैं टी ट्वेंटी में क्या बढ़िया कर पाते हैं या नहीं कर पाते। दसवें नंबर की बात करें सिसांडा मगाला। सिसांडा मगाला की बात करें तेज गेंदबाज है साउथ अफ्रीका का, इनकी जो लाइन लेंथ होती है ना काफी ज्यादा बढ़िया होती है। और ग्यारहवें नंबर की बात करें तो जुनैद दाऊद। जुनैद दाऊद की बात करें जो साउथ अफ्रीका का टी ट्वेंटी डोमेस्टिक खेला गया था उसमें काफी बढ़िया परफॉर्मेंस करी थी, तो देखते हैं क्या वैसी परफॉर्मेंस को ये दोहरा पाते हैं या नहीं दोहरा पाते। अगर हम यहाँ पे इनकी बल्लेबाजी की बात करें सनराइजर्स के तो काफी बढ़िया नजर आ रही, काफी अच्छे बल्लेबाज हैं। और ऑलराउंडर्स की बात करें तो इनके पास कमाल के ऑलराउंडर्स भी हैं, लेकिन गेंदबाजी की बात करें थोड़ा हल्की नजर आ रही, उतना पैनापन इनके गेंदबाजी लाइनअप पे नहीं नजर आ रहा। वहीं दोस्तों Pretoria Capitals की बात करें तो जो इनकी ओपनिंग जोड़ी होगी Philip Salt and Will Jacks. अगर हम यहाँ पे फिलिप सॉल्ट की बात करें तो भाई साहब इंग्लैंड का ताबड़तोड़ ओपनर है जो बहुत जबरदस्त पारी खेलता है। और विल जैक्स की बात करें तो ये भी इंग्लैंड से आते हैं और काफी जबरदस्त शुरुआत ये भी करते हैं। तीसरे नंबर पर रेली रोसो। तो भाई साहब अगर हम यहाँ पे रेली रोसो की बात करें ना, जब से इन्होंने वापसी करी है ना क्या जबरदस्त बल्लेबाजी करते हैं भाई साहब, कहीं भी जाते हैं ये रन बना के आते हैं। चौथे नंबर पे आपको ना सेंट डेट्स बेल खेलते नजर आएगा। अगर हम इनकी बात करें तो साउथ अफ्रीका का टैलेंटेड लड़का है जो काफी बढ़िया बल्लेबाजी करता है। पांचवें नंबर की बात करें मार्को मैरियस। अगर हम यहाँ पे मार्को मैरियस की बात करें तो ये भी काफी बढ़िया मतलब बल्लेबाज है जो साउथ अफ्रीका के जो अभी घरेलू लीग हुई थी उसमें काफी बढ़िया बल्लेबाजी करी थी। सातवें नंबर की बात करें कैमरून डेलपोर्ट जो कि साउथ अफ्रीका का एक्सपीरियंस ऑलराउंडर है जो बल्लेबाजी तो बढ़िया करता है, इसके साथ साथ जो स्पिन गेंदबाजी है ना ये भी काफी ज्यादा बढ़िया करता है। और अगर हम बात करें यहाँ पे सातवें नंबर की तो when Parnell. When Parnell की कहानी की बात करते हैं, इनकी भी ना रेली रोसो जैसे जब से इन्होंने भी वापसी करी है भाई साहब साउथ अफ्रीका के लिए टी ट्वेंटी में बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। और आठवें नंबर की बात करें मीगल पिटोरियस। मीगल पिटोरियस की बात करें तो गेंदबाजी तो हमेशा बढ़िया करते हैं, लेकिन कभी कभी ना ये बल्लेबाजी भी ठीक ठाक कर लेते हैं। नौवें नंबर की बात करें आदिल रशीद।
इंग्लैंड का लगी है। और अगर हम आदिल रशीद की बात करें तो आप सबको पता है टी ट्वेंटी में काफ़ी ज़्यादा खतरनाक गेंदबाजी करते हैं, ये हमेशा विकेट के पीछे भागते हैं। दसवें नंबर की बात करें तो आनिस नोकिया, आनिस नोकिया की बात करें तो आप सबको पता है ना रफ्तार के सौदागर हैं, इनके बारे में ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है। ग्यारहवें नंबर की बात करें जोशुआ लिटल, जोशुआ लिटल की बात करें आयरलैंड का एक उभरता हुआ सितारा, उभरता क्या उभर चुका है यार, काफ़ी टाइम से बढ़िया गेंदबाजी कर रहा है, तभी तो यहाँ मौके मिले, आईपीएल में मौके मिले किसको, जोशुआ लिटल को। तो अगर हम यहाँ पे pretoria capitals की बात करें तो जो इनकी बल्लेबाजी है वो तो जबरदस्त है, ऑलराउंडर्स की बात करें कमाल के हैं, लेकिन जो गेंदबाज है ना भाई साहब, जो इनकी गेंदबाजी लाइनअप है ना वो काफी ज्यादा खतरनाक नजर आ रही है। अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें तो मुझे जो pretoria capitals की टीम है ना वो Sunrisers Eastern Cape से बेहतर नजर आ रही। तो आज के मैच में क्या होगा चलो अब हम ना ये जानने की कोशिश करते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना तो बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि यार मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी नहीं हूँ, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अगर आप ही सपोर्ट नहीं करेंगे तो बाहर से कोई थोड़ी ना आएगा आपके भाई का सपोर्ट करने। और सपोर्ट करने के लिए क्या करना भाई साहब, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर ही सकते हैं ना। तो सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस मैच की बात करें, जो मैच है ना वो fifty fifty, fifty Sunrisers Eastern Cape और 50 pretoria capitals. लेकिन मैं अपनी बात को तो मुझे ऐसा लगता है जो आज का ये मैच है ना pretoria capitals अपने नाम पे कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, मेरे हिसाब से जो ये मैच है ना pretoria capitals अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए क्यों ज्वाइन करना, क्योंकि इस मैच की जो फाइनल प्रेडिक्शन होगी ना वो मैच स्टार्ट होने के दो से तीन घंटे पहले आपको मेरे टेलीग्राम पे मिलेगी। और जिन लोगों ने मेरा टेलीग्राम ज्वाइन किया है ना वो बहुत ही फायदे में। अगर आप भी सभी मैचों में फायदे में रहना चाहते हैं तो मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर डाले। बस एक चीज का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ज्यादा नकली टेलीग्राम चैनल बना लेके, इसलिए इधर उधर और कहीं से टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले मैच की प्रेडिक्शन के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.